delhi में गंदे पानी को लेकर दंगल जारी है। गंदे पानी को लेकर आज बीजेपी ने deputycm मनीष सिसोदिया के घर के बाहर प्रदर्शन किया। बीजेपी ने गंदे पानी को लेकर केजरीवाल सरकार को जिम्मेदार ठहराया है। delhi के पानी को केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान ने बेहद खराब करार देते हुए कहा था कि जिस तरह से सरकार काम कर रही है वो साफ पता चल रहा है कि delhi का जो पानी है वो पीने लायक नहीं। वहीं इस पर पलटवार करते हुए सीएम अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि delhi के पानी की गुणवत्ता काफी बेहतर है।
ये बहुत दुर्भाग्य की बात है कि जो पानी अच्छा है उसके बारे में इस तरह से केंद्र सरकार के मंत्री लोगों के बीच में डर पैदा कर रहे हैं। इसी वजह से आज सुबह हम लोगों ने ये निर्णय लिया है कि लोगों के सामने, मीडिया के सामने, विपक्ष के सामने हम लोग सैंपल उठाएंगे और उस सैंपल की जांच कराएंगे और वो जांच कर करके रिपोर्ट आपके सामने प्रस्तुत करेंगे।